नमस्कार दोस्तों मैं मयूट सुरिवेंशी आपका स्वागत करता हूं सुरिवेंशी अकेडमी पर दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं वस्तुनिष्ट प्रश्णों के शंकला में आगामी अध्यायों को आज हम बात करेंगे भारती समिधान की उद्देशीका से जुड़े जा सकते हैं उनके बारे में और साथ में हम बात करने वाले हैं अध्याय जो हमारा भारती समिधान का होता है भाग दो नागरिक्ता अनुच्छेद 5 से लेकर 11 तक इसके विशय में आज हम सारे वस्तुनिष्ट प्रश्ण देखने वाले हैं तो दोस्तों पहले प्रश्ण से शुरुआत करते हैं पहला प्रश्ण है विधिक संप्रभुता भारती समिधान में निवास करती है न की हम भारत के लोगों में यह विचारधारा व्यक्त की गई थी यह किस केस में इस प्रकार की विचारधारा आई थी तो यहां पर हमारे पास चार प्रकार के अलग- बिल्कुल भी नहीं इसमें नहीं थी शंक्री प्रसाद का वाद एक प्रथक वाद था गोलकनाच जी का वाद अलग है तो यह जो प्रश्ण पूछ रहा है कि विधिक संप्रभुता भारती समिधान में निवास करती है न कि हम भारत के लोगों में यह विचारधारा केश्वन भारती बनाम केला राज जी इस परकार का केस आता है और उच्चतम न्याले ने इस के अंदर बहुत सारे निर्णए दिये थे तो इसके बारे में हम जानकारी प्रथक वीडियो के माध्यम से भी जानकारी ले चुके हैं पर फिर भी मैं आपको थोड़ा बता दूं कि यह के ने जो अन्युपबंदों का इस प्रकार की इसमें बात की गई थी उद्देशी का में संशोधन किया जाता है इस प्रकार की बाते भी केश्वनद भारती की केस में की गई है केश्वनद भारती का ही वह केसे जिसमें सम्विधान की बेसिक स्ट्रक्चर के बारे में बात की गई है दूसरा यहां पर बताया गया था कि उद्देशी का जो है वो न्याय योग नहीं अर्थात इसके आधार पर कोई भी निर्णय नहीं लिया जा सकता इसके अलावा जो सुप्रीम कोड ने एक और जज्जमेंट दिया था यहां पर कि जो हमारी उद्देशी का है यह जो जाभ ने गुलखनाद बनाम पंजब राजी का प्रकृणर था इसके और अगर अगले प्रश्णकी तो निम्लिखित में से कौन mix में संप्रभू है तो प्रधार मंघ्री नहीं है राश्पती नहीं है केंदरी मंत्री पशर तो वह है हम भारत के लोग क्योंकि उद्देशिका के आरम में कहा गया है वी दप्यूपल आफ इंडिया हम भारत के लोग इसका तातपर यह सम्विधान के जब मूल इस्त्रोत है वह भारत की जनता है और वही समझ्व शक्तियों का केंद्र बिंदू भी यह माना गया है और जो संप्रभूता होती है वह जनता में नहित होती है अगर प्रश्ण पूछे कि यह शब्द कहां से लिया गया है तो यह जो शब्द है संयूक्त राष्ट संका चार्टर था उसके उद्देशिका में प्रयूप जो शब्द था वी दे प्यूपल उफ युनाटेड इस्ट किया है तो पहला option है सभी व्यक्तियों को मूल अदिकार प्राप्त कराना दूसरा है भारत के नागरिकों को मूल करतव्य प्राप्त कराना तीसरा व्यक्ति की गरिमा और राष्ट की एकता और अखंता सुनिश्चित करना अखरी है सरकारी सेवाओं को सेवा की सुरक्षा की प्रतिबुधी प्रदान करना तो इसका सबसे जो सही सटी का आंसर है वो सी है क्योंकि प्रस्तावना कहती है कि भारत में समिधान की जो भारत के उद्देशी का है वो कहती है कि गरीमा और राष्ट की एकता खंता सुनिशित करने वाली बंधुता बढ़ाने के लिए इस प्र आपको केश्वनान भारती के केस में समझाया था कि समिधान के निर्वचन में बहुत हेल्पफुल है तो कौन सा उप्शन इसको हेल्पफुल बताता है तो वो अपने को सिलेक्ट करना है तो सुसंगत है किन्तु वही जहां मूल सनरश्णा के तत्वों को जानना है सी कहता है सुसंगत है किन्तु समिधान की भावना जानने के लिए तो देखो दोनों के सुसंगत तो बोल रहा है पर कारण कुछ और दे रहा है आखरी जहां भी किसी उपबंद का अर्थ संदिक्द है वहां सुसंगत है तो सबसे अच्छा अंसर तो यही है इसका D option कि जहा कहीं समिधान की भाषा जो है संदिक्द होती है जो समझ में नहीं आती है तो वहां उसका अर्थ बताने के लिए यह प्रस्तावना का उपयोग किया जा सकता है ऐसा केश्वनन भारती के केस में ही डिसाइड किया गया था मानी सुप्रीम कौड के द्वारा अगला प्रशन रिखते हैं व्यक्ति की गरीमा और राष्ट की एकता अखंडता सुनिश्चित करने वाली इसके आगे करना भारत के प्रतेक नागरिक का मूल करतव है दूसरा राज्य का एक नीती निदेशक तत्व है तीसरा भारत के समिधान की प्रस्तावना के अंतरगत एक संकल्प है और चौथा भारत में प्रतेक व्यक्ति का एक मूल करतव है तो उसका सबसे आच्छा अंसर तो यही है सी ऑप्शन भारत के समिधान की प्रस्तावना के अंतरगत एक संकल्प है योगि इस प्रकार का हम संकल्प लेते हैं द्रड़ संकल्पी थोकर अपनी संकल्प है तो हम दे रहा है एक समाजवादी लोगत अंतरात्म गणराज है दोस्तों गर आपने समिधान की प्रस्तामना वाला वीडियो देखा होगा तो आप इसको समझ जाएंगे कि इसका आंसर किया है तो इसका आंसर जो है वो बी ही आने वाला है कि एक संपून प्रभुत्व संपन समा समाजवादी पंत निर्पेक्ष लोगत अंतरात्मक गणराज जी तो यह पूरा एक क्रम है इस क्रम से ही आप इसको याद रखें तो इसका आंसर जो बी है वो आपको याद रखना है इन शब्दों के बारे में अगर आपको जानकारी चाहिए कि एक संपून प्रभुत्व संपन क्या होता है समाजवादी क्या होता है पंत निर्पेक्ष क्या होता या लोगत अंतरात्मक गणराज जी क्या होता है तो इसके बारे में डिटेल्ड वीडियो है प्रस्तावना की विशेष्टा वाला वह अवश्य सुनिएगा क्योंकि किसी भी एक्जाम में चाहे वो क्रम वाली बात आ गई तो जो पिछला वाला हमारा प्रश्ण था वो क्रमानुसारी था इसमें भी क्रम ए वाला सही लग रहा है प्रभुत्व संपन समाजवादी धर्म निर्पेक्ष ठीक है इसको हमने पंत निर्पेक्ष कर दिया है तो प्रजातांत्रिक लोगतंतात्मक ग ऑप्षण में भी प्रजातांत्रिक गणराज घ्रे ऑगर सी के अंदर पंत निर्पेक्ष चावा है तो हमारे इसमें गनराज'ी शब्द है समाजवादी गन्तंत्र भी नहीं है तो ढ़ी ऑबश्ण हो जाय कि गटनतंत्र वाला कैंसल हो जाएगा दूसरी बात यहां पर अगर इस प्रकार का प्रशन आता है जहां पर थोड़ा सा अगर टाइपिंग मिस्टेक है या एरर आ रही है तो आपको ए ऑप्षन लगाना पड़ेगा ठीक है वह बात की बात है कि हमें क्या डिसीजन लेना है पर अगे बात करते हैं अच्छा मैं आपको थोड़ा और बता क्याओं कि एक शब्द है जैसे कि धर्म निर्पेक्ष तो यहां पर हमने दो शब्दोट जोड़े थें धर्म-निर्पेक्ष और समाजवादी और इसके साथ साथ हमने समयारे समिधान की उद्देशिका में पद भारतिय गणतंत्र का संधर्ब क्या है तो इसका संधर्ब क्या होगा या इसका अर्थ क्या होगा तो अगर आप गणतंत्र समझते हैं तो आप इसका अर्थ लगा सकते हैं यहां पर तो इसका आंसर होगा एक संप्रभू तथा तंतरक मतलब लोग तंतरात्म गणराजी से तो इसका अप्शन डी सही है सबसे अच्छा तो इसका आंसर आपको डी लगाना है अगला है आपका प्रश्न भारत के समीधान में प्रयुक्त शब्द धर्म निर्पेक्ष का अर्थ क्या है अच्छा मैं आपको प्रस्तावना की वीडियो में समझा चुका हूं निर्पेक्ष एक नकारात्मक्षब होता है परन्तु भारती विद्वारों ने इसको सकारात्मकर्थों में लेने की मांग करी है और धर्म निर्पेक्ष कर दिया है 1976 से तो यहां पर इसका क्या अर्थ होगा तो राजी का अपना कोई धर्म एक तो ये बात आ सकती है या सबी धर्मों के साथ समान वेभार किया जायेगा तो राजी का अपना समान धर्म नहीं होता है और लास्ट वाए और B दोनों सही है तो इसका आंसर देखिये कि राजी का अपना कोई स्पेशल धर्म तो नहीं होगा ठीके यह भी सकारात्मक बा सकारात्मक बात है हमारा कोई भी धर्म नहीं है दूसरी बात सभी धर्मों के साथ समान वहवार है तो भारत में ही होता है सभी धर्मों के साथ समान वहवार तो ए और बी ऑप्शन दोनों ही इसके सही लग रहे हैं और अगर माल लीजी कि डी ऑप्शन नहीं होता ए और बी सही वाला तो यहां पर आपको सबसे अच्छा अंसर होता B option सबी धर्मों के साथ समान वहवार तो यही आपको चूस करना था परन्तु अब यहां पर ए और बी दोनों वाला है तो आपको ए और बी दोनों चूस करना है ठीक अगले प्रशन पर चलते हैं कि सम्मिधान की प्रस्तावना की शब्दावली प्रभुत्व संपन प्रजात अंत्रात्मक या लोगत अंत्रात्मक गंडाजी को सम्प्रभुत्व संपन समाजवादी धर्म रिपिक्ष प्रजात अंत्री गंडाजी कब इसको चेंज किया गया जब भी आपको कोई रिफ्रेंस बुक पढ़ वक्त कि कव उसको जोड़ा गया है तो यहां पर यह पर जोड़ा गया तो समीदान की प्रस्तामना में 42 में संशोदन हुआ था तो 42 संशोदन 1977 इसका अंसर यही होगा क्योंकि 93 नी होगा 85 नी चमालीस्व समिधान शेंशोधन नहीं होगा तो आंसर है 42 चीक है तो यह आप याद रखेगा 42 समिधान शेंशोधन के माध्यम से हमने यह सब चीजे जोड़ी गई थी अब बात करते हैं निमलिकित में से किस वाद में पंत निर्पेक्ष को भारती समिधान का मूलभूत आधारिक लक्षन कहा गया है तो यहाँ पे आता है हमारा आरेस बोमई बनाम भारत संग के वाद में अभी निरधारित किया गया था कि पंत निर्पेक्ष जो है वो समिधान का मूल भूत धाचा है ठीक है गुलकनाद के वाद में नहीं क्या गया था मिनिर्वा मिल के वाद में भी नहीं में का कांधी के वाद में भी नहीं परन्तु आरेस बोमई के वाद में ये बात कही गई थी तो ये भी आपको याद रखना है आरेस बोमई नेक्स्ट प्रस्तावना में धर्म निर्पेख्ष या सेकुलर शब्द के डाले जाने से पहले भी निमलिखित मामलों में किसमें धर्म निर्पेख्ष को भारती समीधान का एक मूल भूथ विशेष्टा माना गया था तो इंद्रा गांधी बनाम नारायन, केश्वनन्द भारती बनाम केरल, वामन राव बनाम भारत संग और समता बनाम आंध्पदेश तो इसमें आपको पता होगा कि केश्वनन्द भारती बनाम केरला राजी का जो केश है वो 1973 में आया था और यहां पर जो है समिधान की उद्देशिका को एक अभिन अंग के रूप में स्विकार किया गया और माना गया कि बेसिक स्ट्रक्चर जैसी चीजे जो है वह उद्देशिका के अंदर लिखी गई है तो धर्म निर्पेक्ष को जाहिर सी बात है केश्वनन भारती के वाद में ही बेसिक स्ट्रक्चर या मूलभूत विशेषता माना गया था अब यहां पर लिखावा है कि कब इसमें चेंजेस नहीं आए तो चेंजेस आये थे शब्द जो है सम्मिलित किये गए थे कब किये गए थे तो वही है 42 समिदान शेंशोधन के माध्यम से इसमें चेंज किया गया था इससे पहले के जो शब्द हैं वो केवल आपके पास क्या थे वह आपके पास थे जो पुराना वाला प्रशन आया था संप्रभुतु संपन प्रजात आंत्रिक गणराज जी केवल यही लिखावा था उसकी जगे हमने क्या कर दिया पूरा एक लंबा सा सेंटेंस जोड़ दिया अगला प्रश्ण उद्देश्षी का क्या है बहुत चाप्रश्ण नहीं है तो इसका सबसेच अंसर भी मैंने बताया आपको केशवणनद भारती का केस 1973 में सुप्रीम कोट ने डिसाइड किया कि जो सम्मिधान की उद्देशिका है वो इसका अंग है परंतु इससे पहले केस आया था 1960 में 1960 के केस में जिसको नाम है इरी बेरुबारी तो इस वाद में उच्चतम नहीं आले सुप्रीम कोट ने कहा था कि उद्देशिका समिधान का अंग नहीं है और इसी केस में भी यह भी कहा था कि अगर भाशा संदिक्द हो या इस परष्ट हो तो उद्देशिका का यूज कर सकते हैं उसको डिटेल करने के लिए तो यह इरी बेरुबारी का केस था परंतु वर्तमान में अब अगर प्रशन आता है कि क्या उद्देशिका अंग है तो आपको बताना है कि हाँ डेफिनेटली अंग है 1973 में इसको घोशित किया गया है केश्वनन भारती के वा निर्दारित किया था अभी मैंने आपको बताया है कि 18 1960 का यह केस है तो इसमें उद्देशिका समिधान का हिस्सा नहीं है ऑप्शन सी जो है वो इस पश्च दिखता है कि यही इन्होंने डिसाइट किया था अगला प्रशन ले ले लेते हैं गोलकनात बनाम पंजाब राज इस वाद में नियायधी पती कौन थे जैसा कि थोड़ी देर पहले हमने केस में पढ़ा था कि एम हिदायत उल्ला उस वक्त के नियाय मूर्ती थे मैं आपको बताया परन्तु यहां प्रशन पूछ रहा है नियायधी पती या मुख्य नियायधीश तो इस के जो मुख्य नि सीर्फ चाहुं जी और जो नियायधी पती सुब्भा राव जी थे इनों ने इस स्केस की प्रविद की थी पें परन्तु इस के सब्सचाहिन ने कहा था कि उद्देशी का समय पतिछ ऐना होना है next question ले लेते हैं अपन भारती समिधान की उद्देशी का अब यह क्या बुलना चाहरा है तो ए ऑप्शन देख लेते हैं समिधान का भाग नहीं है प्राप्त किये जाने वाले लक्षियों को इंगित करती है यह गलत है यह करती है इंगित समिधान निर्माताओं के मस्टिश को खोलने वाली चाभी नहीं है एक्षिल में चाबी कहा है इसको तो ये दोनों उप्शन गलत हैं इसके COD तो सही उप्शन जो सबसे अच्छा है वो है B, A भी गलत, C भी गलत, D भी गलत तो भारत के समिधान की जो उद्देशिका है वो भारती समिधान मतलब लक्षों को इंगित भी करती है प्रस्तावना समिधान का भाग है यह प्रेक्षन उच्चतम नियालय द्वारा निमलिकित में से किस प्रक्रण में अभी निर्धारित किया गया तो प्रस्तावना समिधान का भाग है पहले मैं आपको बताता हूं भाग नहीं है जो किया गया था इरी बेरुबाडी जो केस था उनिच्चो साथ वाला जो था ऐसी 845 के बाद में उच्चतम नियालय ने इसे समिधान का भाग नहीं माना था तो दोनों चीज़ आपको समझ में आ गई होंगी नेक्स प्रस्टे निमलिकित में से किस एक का भारत के समिधान की उद्देश्यका में उलेक नहीं क पर अभिव्यक्ति वर्ड भी आ जाता है व्यक्ति की गरिमा और राष्ट की एकता तो गरिमा वाला भी पर सबके लिए शिक्षा वाला नहीं है नेक्स बात करते हैं किसे समिधान शंशोदन अधिनियम द्वारा समिधान की प्रस्तावना में दो शब्द जोड़े गए थे धर्म निर्पेक्ष और अखंता तो कौन सा होगा 42 समिधान संशोदन 1976 इसके लावार तो और कोई संशोदन है नहीं नेक्स बात करते हैं भारती समिधान की प्रस्तावना में क्यार नहीं है तो देख की समझ में आ रहा है लोगतंत्र है गणराज यहे धर्म निर्पेक्ष रहे से तो शुरक्ष रख शवड नहीं कि नेक्स प्रश्ण नेम लिखित में से समीधान द्वारा प्रदत्त नहीं है ठीक है तो राजितिक न्याए मिलता है स्वामेजिक न्याए मिलता कार्थिक राज्जितिक निया है वो तो हम प्रदान कर देते हैं पर नयतिक निया प्रदान नहीं करते हैं अब बात करते हैं सम्विधान neshodan next question हमारे समुधान की उद्देशिका का सर्वादिक महत और समिधान का अर्थाण वयन और निर्वचन उद्देशिका के एक popularत्त महान और अधिश्वाराज प्रकाश में किया जाए ऐसा न्यायमूर्ति सीकरी ने ये मत अभीव्यक्त किया था कौन से केस में किया था तो न्याय मूर्ती सीकरी का संबन कौन से केस में है तो यह है केश वानन्द भारति बनाम केलाराज 1973 आपको यादी हो गया होगा अब तक तो भारत के समिधान की प्रस्तावना प्रियंबल में अब तक कितनी बार शंशोधन किया गया है दोस्तों आपको पता है 42 समिधान शंशोधन 1976 गुरा एक बार शंशोधन किया गया है तो इसका आंसर D सही है एक बार नेक्स प्रशने हमारे समिधान की प्रस्तावना में महत्रपून प्रस्ताव निम लिखीत किसके नाम से बनाया गया तो प्रस्ताव किसके नाम से बनाया गया तो शुडवात हमने लिखीती हम भारत के लोग हम भारत के लोग तो इसका अंसर वही होगा हम भारत के लोगों से तो इसका असर ए सही है ''V the people of India'' इस प्रकार से हमने जो समिधान की उद्देशिका है उसके समंध में कुछ प्रश्न देखे अन्य जो मिक्स प्रश्ण है उसके माध्यम से मुद्देशिका के बहुत सारे और प्रश्ण जो छूड़ गए उनको भी कवर करने की कोशिश करेंगे और नेक्स वीडियो में मैं कोशिश करता हूं कि संग राज शेत्र और नागरिक्ता दोनों के संबन्द में एक संयुक्त वीडियो के माध्यम से आपको जानकारी दे पाओं तब तक के लिए हमार साथ जुड़े रहिए धन्यवाद